खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
आरक्षण पर RSS का बयान, दत्तात्रेय होसबोले ने कहा, जब तक जरूरत है तब तक हो आरक्षण। आईएनएक्स भ्रष्टाचार केस में चिदंबरम ने कहा, किसी अधिकारी ने कुछ गलत नहीं किया है, मैं नहीं चाहता मेरी तरह कोई और गिरफ्तार हो। कांग्रेस विधायक डीके शिवकुमार की रिहाई के लिए उनके परिवार ने कर्नाटक के मंदिर में खास हवन कराया। भ्रष्टाचार केस में ईडी ने किया है गिरफ्तार। अकाली दल के मनजिंदर सिंह सिरसा ने एमपी के सीएम कमलनाथ से मांगा इस्तीफा। बोले, चौरासी हिंसा केस में कमलनाथ के खिलाफ हमारे पास दो गवाह। bjp नेता संजय पासवान बोले, अब नीतीश कुमार को केंद्र में करनी चाहिए राजनीति, अब बिहार को bjp के जिम्मे छोड़ दें। मोदी सरकार के सौ दिन पर केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी बोले, अर्थव्यवस्था में स्लो डाउन जल्द दूर होगा। एनआरसी की फाइनल लिस्ट आने के बाद असम के दौरे पर हैं गृह मंत्री अमित शाह, कामाख्या मंदिर में पूजा की। समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव बोले, ऐसा लग रहा है जो bjp है वो congress है, दोनों एक जैसे। यूपी में समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खान पर जमीन घोटालों में अब अस्सी से ज्यादा केस दर्ज हो गए हैं। मुरादाबाद मंडल में अपराधी नंबर वन बने आजम। छत्तीसगढ़ में congress सरकार के मंत्री अमरजीत भगत बोले, अभी तक मोदी जी ने दूसरों के काम में वाहवाही लूटी, पहली बार चंद्रयान टू लॉन्च कराने गए तो फेल हो गया। सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर छाए मोदी, मोदी के पांच करोड़ फॉलोअर हैं, टॉप ट्वेंटी में वो अकेले भारतीय। वंचित बहुजन अघाड़ी पार्टी के प्रकाश आंबेडकर ने कहा, महाराष्ट्र में ओवैसी की पार्टी से गठबंधन होगा। दुनिया को मरुस्थल बनने से रोकने के लिए एक सौ छियानवे देशों को पीएम मोदी ने दिया मंत्र। कहा, दो हज़ार तीस तक भारत पौने सात करोड़ एकड़ बंजर जमीन को उपजाऊ बना देगा। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा, बड़ा जुर्माना सही है, ओवर स्पीड की वजह से मेरा भी चालान कट चुका है। उपभोक्ता मामलों में मंत्री रामविलास पासवान बोले, सिंगल यूज प्लास्टिक की लिस्ट तैयार हो रही है, उसके बाद अगले हफ्ते ऐसी प्लास्टिक पर बैन लगेगा। कल्याण सिंह ने फिर bjp ज्वाइन की, इससे पहले rajasthan के राज्यपाल थे। कलराज मिश्र बने rajasthan के राज्यपाल, आज पद की शपथ लेकर कार्यभार ग्रहण किया।
इंदौर एयरपोर्ट पर यूथ congress के अध्यक्ष देवेंद्र सिंह ने ट्रैफिक पुलिस वालों को सस्पेंड कराने की धमकी दी। स्टाफ ने पुलिस वालों पर अवैध वसूली का आरोप लगाया था। बलिया में ओम प्रकाश राजभर की पार्टी भाजपा का जिला उपाध्यक्ष बाइक चोरी के आरोप में गिरफ्तार, पांच बाइक बरामद, कुल छह लोग पकड़े गए। एन सी पी, टी एम सी और सी पी आई की राष्ट्रीय मान्यता पर संकट बरकरार, चुनाव आयोग ने कहा दिवाली के बाद एक और सुनवाई करेंगे।